हेलो एवरीवन, उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे। Myself Kritika Sharma and welcome to our channel. Student, जैसे कि आपको पता है हमने करी है सीरीज स्टार्ट, जिसमें कि हम कर रहे हैं 1000 important question of a biology. इसमें इंक्लूड है आपकी botany and zoology plus one plus two की। इस सीरीज़ को हमने नाम दिया है Biology सुपर सीरीज़। देखिए स्टूडेंट, जैसे कि इस क्वेश्चन में हमने बात की है 1000 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब आप सोचो कि क्या 1000 क्वेश्चन में पूरी Biology हो जाएगी? देखिए, जो मैक्सिमम जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो यहाँ पे हमने इंक्लूड की हैं और मैं बता देती हूँ कि किस तरीके से हमने इसे फॉर्म किया है। जैसे कि वन क्वेश्चन है आपका, वन क्वेश्चन में हमने चार पांच टॉपिक आपको यहाँ पे एक्सप्लेन किए गए हैं। बाकी साथ साथ इसमें प्रीवियस ईयर सारे क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं। अगर आपका जैसे कि TET का एग्ज़ाम है, टीजीटी का एग्ज़ाम है, अगर टफ से टफ एग्ज़ाम भी होगा तब भी आपका इस सीरीज़ को अगर आपको कंप्लीट देख लेते हो, अच्छे से देखते हो तो आपका ज़रूर क्लियर हो जाएगा। क्योंकि हम यहाँ पे आप खुद देख सकते हो कि टॉपिक वाइज टॉपिक यहाँ पे आपके क्वेश्चंस बने हैं और एक क्वेश्चन में हम उस टॉपिक के रिगार्डिंग आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। तो ये सीरीज़ आपके लिए बहुत ही बेनिफिट होने वाली है। और NEET वालों के लिए, NEET वाले यहाँ पे अपनी रिवीजन कर सकते हैं, देख सकते हैं कि आपको क्या नॉलेज है क्या नहीं है, हर चीज़ आप यहाँ पे कर सकते हो। तो इसलिए top thousand question of a biology हमने बनाई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमने two fifty, two seventy five question कर लिए थे, अब आता है आपका two seventy six question. Which of the following micronutrient? देखो माइक्रोन्यूट्रिएंट एंड एक आता है मैक्रोन्यूट्रिएंट। तो यहाँ पे मैं चार्ट ही शो कर देती हूँ, एक आगे मैक्रो एक आगे माइक्रो। मैक्रो जो लार्ज अमाउंट में होते हैं, माइक्रो जो आपके कम अमाउंट में होते हैं। तो देखो जो आपके माइ मैक्रो आके वो आगे carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, potassium, sorry phosphorus, potassium, sulphur, calcium, magnesium, silicon. And micro में आ गए आपके iron, manganese, copper, zinc, molybdenum, boron, chlorine, nickel, sodium and cobalt. तो देखो इस चार्ट को आप अच्छे से समझ लीजिएगा क्योंकि माइक्रो मैक्रो से क्वेश्चन बहुत बार बनता है और हमेशा गलत करके आते हैं, क्योंकि हमें एलिमेंट के बारे में पता ही नहीं होता। मैक्रो मतलब तो ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए होता है और माइक्रो मतलब लेस अमाउंट में। बट ये मत सोचना कि लेस है तो ज़रूरी नहीं है, लेस है बट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये क्या करते हैं, इनके बिना अगर ये लास्ट हैं बट ना मिले तो बीमारी कॉज करते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपका नाइट्रोजन, आपका आ गया फॉस्फोरस एंड आपका सल्फर, ये सारे आपके मैक्रो में आते हैं। मॉलिब्डेनम आपका आता है माइक्रो में। अब हम इसके यहाँ पे यूजेस भी देख लेते हैं। देखो मॉलिब्डेनम हेल्प करता है कंट्रोल करने को Biology फिक्सेशन के लिए, एंड इसकी डिफिशियंसी से होती है विपटेल नाम की डिसीज जो कि होती है कॉलीफ्लावर में। कॉलीफ्लावर नाम से आता है कि विपटेल डिसीज किस में होती है, किसकी वजह से होती है, बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए कौन यूज किया जाता है। तो हो गए ना पाँच सात क्वेश्चन आपके एक क्वेश्चन में। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, how many essential nutrient.
ठीक है, इनमें से कितने नंबर ऑफ एसेंशियल न्यूट्रिएंट होते हैं, वो आते हैं आपके 17। तो ये दिया था आपका एर्नॉट स्टाउट। ठीक है, इतने होते हैं, कितने में दिया था, 1939 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Function unit of a zinc. Zinc का फंक्शनल यूनिट क्या है, मतलब जिंक का काम क्या है। ठीक है, तो जिंक का आता है, ये काम करता है सिंथेसिस ऑफ ए क्लोरोफिल। तो option C is the correct. Closing of a stomata में कौन हेल्प करता है, वो करता है आपका पोटाशियम। क्लियर हो गया। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। The process of a conversion of a N O two negative to N two, इससे क्या बोलेंगे? देखो इसे हम बोलेंगे जैसे कि नाइट्रिफिकेशन में तो आपका आता है जिसमें अमोनिया कन्वर्ट होता है, किसमें कन्वर्ट होता है ammonia? Ammonia nitrite and nitrate में। एमोनिफिकेशन में भी अमोनिया कन्वर्ट होता है नाइट्राइट एंड नाइट्रेट में। डीनाइट्रिफिकेशन में होता है एन ओ टू एन टू, तो ये आ गया डीनाइट्रिफिकेशन। तो यहाँ से कंसेप्ट क्लियर हो गया। नाइट्रोजन फिक्सेशन आपको पता ही है, नाइट्रोजन क्या फिक्स करना। देखो, और जो फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट बनता है नाइट्रोजन फिक्सेशन से, वो बनता है नाइट्रोजिनेन। क्या बनता है? नाइट्रोजिनेन। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Which of the following mineral element play a biological nitrogen fixation. अब ये क्वेश्चन किसी का गलत नहीं होना चाहिए क्योंकि अभी मैंने करवाया ये। देखो ये क्या करता है पोटेशियम? पोटेशियम आपका करता है, क्या काम करता है? प्रोटीन सिंथेसिस की, मेनली क्लोजिंग एंड, uh, आपका स्टोमेटा की। फिर आता है आपका फॉस्फोरस, यंगर टिश्यू में होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में होता है, nucleic acid, nucleotide, coenzyme AT में इसकी हेल्प होती है। मॉलिब्डेनम ये अभी किया हमने बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए। जिंक का भी अभी हमने काम किया, ठीक है। Cause a little leaf disease and deciduous fruit में कॉज करती है एंड प्री अकर है, प्रीकर्सर ये आई ए ए का। क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट आता है आपका phototropin is mean of. Phototropin mean क्या है? फोटोट्रोपिन का मतलब है growing plant under control condition. क्या होता है? Growing plant in control condition. तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आ जाता है। Next question is which element is required for a opening and closing of a stomata. अब ये क्वेश्चन तो वही रिपीटेड है। देखो फॉस्फोरस आपका रिटार्ड द प्रोटीन फॉर्मेशन करता है, यंगर टिश्यू में प्रेजेंट होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होता है। एंड ओपनिंग के लिए पोटाशियम। कॉपर क्या करता है? डेफिशिएंसी से क्या होता है इसकी एक्सैंथीमा, ठीक है, जिसको हम क्लोरोसिस भी बोलते हैं। और जिससे क्या होगा, ट्री जो ट्री होंगे उसमें जैसे कि यील्डिंग होगी गम एंड बाकी।
सोडियम आपको एक माइक्रोन्यूट्रिएंट आता है, ये मेटाबॉलिज्म एंड सिंथेसिस करता है क्लोरोफिल की। क्लियर हो गया? चलिए next question. Next question is element obtain by a plant from atmosphere of a water, क्या बोला जाएगा उसको? देखो मिनरल एलिमेंट होते हैं, कहाँ से ऑब्टेन करते हैं? सॉइल से, जैसे कि nitrogen, sulphur, potassium, sodium, magnesium, calcium, iron, manganese, boron, molybdenum, chlorine. तो ये कहाँ से होते हैं? मिनरल, सॉइल से। नॉन मिनरल आपके होते हैं जैसे कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, ये आगे नॉन मिनरल, जो कि आपको कहाँ से होता है? एटमॉस्फेयर में। नॉन मिनरल मतलब एटमॉस्फेयर। और एक और याद बात रखना, एक एलिमेंट है नाइट्रोजन जो आपका सॉइल से भी मिलता है एंड आपको एटमॉस्फेयर से भी मिलता है। तो ये क्वेश्चन भी बनता है कि कौन सा इसमें से नॉन मिनरल है या दोनों हैं, तो याद रखना nitrogen. Next question is loss of a chlorophyll that lead to yellowing of entire leaf और पार्ट ऑफ इट्स कलर, कौन सा आता है? तो वो आता है आपका क्लोरोसिस। ठीक है, नेक्रोसिस तब होती है जब locate, localise in death tissue में शो होती है लीफ के। एटियोलेशन होती है, लॉस हो रहा है कलर का ड्यू टू लाइट। मॉल्टिंग होती है अब्सेंट ऑफ ए पैचेस जो ग्रीन कलर की होती है, non green in the leaf, absence हो जाती है पैचेस की। क्लियर हो गया chlorosis, chlorophyll, loss of a chlorophyll and lead to yellowing. और नेक्रोसिस जब लॉस होगा आपका लाइट का, उसकी वजह से जो होगा लॉस होगा पिगमेंट का। चलिए, तो yellow disease in a tea plant, tea plant में होती है येलो डिसीज, किसकी वजह से? वो होती है डेफिशिएंसी ऑफ ए सल्फर। और ये प्रेजेंट कहाँ होती है? Tip of a young leaf. ठीक है, और सल्फर आपको पता है किससे काम आता है? गार्लिक की स्मेल होती है, अनियन की स्मेल होती है, वो ड्यू टू सल्फर होती है। अब कैल्शियम की होगी, देखो कैल्शियम प्रेजेंट होता है सेल वॉल में, तो सेल वॉल में होगा तो क्या होगा, उसकी ग्रो डेथ हो जाएगी स्टेम एंड रूट टिप्स की। फिर आता है डेफिशिएंसी ऑफ आयरन। आयरन का इंपॉर्टेंट रोल है आपका किसमें? क्लोरोफिल में, कंपोनेंट है फ्लेवोप्रोटीन का, तो इससे क्या होगा, वो क्लोरोफिल का काम करना बंद कर देगा। फिर आता है बोरोन। बोरोन हेल्प करता है आपकी germination of a pollen grain and transport करता है शुगर को। ठीक है, तो इसमें क्या होगा, इसमें होगी हर्ट रॉट बीट डिसीज हो जाएगी शुगर बीट में, टॉप सिकनेस हो जाएगी टोबैको में, कॉक स्पॉट ऑफ एप्पल में डिसीज हो जाएगी। तो बोरोन का भी आप याद रखना। Next question is most common symbiotic nitrogen fixation bacteria, nice जो आपका सिम्बायोटिक है। एजोबैक्टर आपका नॉन सिम्बायोटिक है, एरोबिक टाइप की रेस्पिरेशन करता है, प्रोकैरियोटिक में होता है। कोलोस्ट्रियम एक का एनारोबिक होता है और नॉन सिम्बायोटिक होता है। राइजोबियम जो आता है वो आता है सिम्बायोटिक नाइट्रोजन फिक्सेशन।
एनाबीना रहा आपका ये free living nitrogen fixing bacteria है, जो इसका एजोला है वो एक्वाटिक होता है, साइनोबैक्टीरिया है एनाबीना। क्लियर हो गया? तो ये क्वेश्चन क्लियर हो गया ना। Azotobacter non symbiotic aerobic, Clostridium anaerobic आपका नॉन सिम्बायोटिक, एंड आपका एनाबीना आ गया फ्री लिविंग है, ठीक है, और क्या है, नॉन सिम्बायोटिक होता है। क्लियर हो गया? ये सारे आपके नॉन सिम्बायोटिक हैं एंड आपका राइजोबियम ही सिम्बायोटिक है। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following free living fungi in a non symbiotic nitrogen fixing, तो वो आती है, देखते हैं थियोबैसिलस, ये आती है कीमोसिंथेटिक फ्री लिविंग बैक्टीरिया है। नॉस्टॉक आपका साइनोबैक्टीरिया है। पुलेरिया जो है ये आता है आपका फ्री लिविंग फंजाई, साथ में आपका ईस्ट भी फ्री लिविंग फंजाई आता है और ये है नॉन सिम्बायोटिक। टॉलीप्रोथिक्स ये आता है आपका साइनोबैक्टीरिया जो कि है नॉन सिम्बायोटिक। तो सिम्बायोटिक एंड नॉन सिम्बायोटिक के आपके दो क्वेश्चन हो गए, तो इससे भी बहुत बार क्वेश्चन बनता है। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आप ऑब्जर्व कर सकते हो कि नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट चैप्टर से स्टार्ट हो गया। तो इस लेक्चर में आपके हो जाएंगे आपका थर्टीन चैप्टर तक कंप्लीट, यानी थर्टीन चैप्टर से जो भी क्वेश्चन आएंगे थर्टीन चैप्टर तक वो आपके कभी भी खराब नहीं होंगे, मतलब गलत नहीं होंगे। देखो लॉ ऑफ लिमिटिंग किसने दी थी, देखते हैं। जोसेफ प्रिस्टल ने एक एक्सपेरिमेंट दिया था जिसमें उन्होंने एक, जैसे कि बट, एक बा, जैसे बोल सकते हो आप बॉक्स जैसा लिया था, उसमें इन्होंने पौधा उगाया, माउस को रखा एंड कैंडल जलाई। वो इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था कि सांस कैसे लेते हैं ऑक्सीजन की सप्लाई में। देखो ऑक्सीजन की सप्लाई में ही आपका क्या होगा, वो माउस जीवित रह पाएगा। तो ये इनका एक्सपेरिमेंट था, ठीक है। ब्लैकमैन ने ब्लैकमैन में लॉ ऑफ लिमिटिंग बोला था। इन्होंने बोला था कि किसी भी काम को करने के लिए एक स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ टेम्परेचर चाहिए होता है, एक मिनिमम एंड मैक्सिमम। तो इन्होंने बोला था कि एक मिनिमम मतलब इससे कम नहीं चाहिए चाहिए और मैक्सिमम इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ये कंसेप्ट ब्लैकमैन ने दिया था, 1905 में दिया था। फिर आता है लैवोसियर। लैवोसियर जो आते हैं, इन्होंने जैसे कि आपका प्रिस्टल ने जो प्लांट है डीप फेलेस्ट्रॉन को इन्होंने ऑक्सीजन बोला था, कार्बन डाइऑक्साइड बोला था, वहीं लैवोसियर ने इसको बोला प्योर गैस ऑक्सीजन फेलेस्ट्रॉन है एंड नॉस्टिक गैस डिसेफ्लोस्टिक है। ये कंसेप्ट इन्होंने दिया था। फिर आता है टीवी एंगलमैन, इन्होंने बोला था एक्शन स्पेक्ट्रम दिया था, एक्शन स्पेक्ट्रम के बारे में इन्होंने बात की थी। देखो हो गए ना फाइव सिक्स क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट। चलिए next question is P S one system present in, P S one photo system one ये किस में प्रेजेंट है, ग्रेनम में या स्ट्रोमा में?
देखो पीएस सिस्टम जो होता है, जो स्ट्रोमा होता है, ये लार्ज है और ग्रेनम है ये स्मॉल होता है और इसमें P S one and P S two system दोनों होते हैं। कौन से होता है? P S one and P S two. तो हमसे पूछा है पी एस वन सिस्टम किस में होता है, तो पी एस वन सिस्टम होता है स्ट्रोमा थैलेकॉइड में, तो यानी option B is the correct. Next question करते हैं chemical formula of a chlorophyll A. तो क्लोरोफिल ए का फॉर्मूला होता है C fifty five H seventy two O five N four N M G. देखो देखो कोर एलिमेंट मैग्नीशियम, तो ये आ गया। इसको हम पिक्चर में भी देख सकते हैं। देखो एक टेल है और ये हेड बोल सकते हैं, मैग्नीशियम है, चार आपके नाइट्रोजन के साथ अटैच है, तो इसको हम बोलेंगे पॉर्फरिन और इसको क्या बोलेंगे? पाइटॉल टेल। क्या बोलेंगे? पाइटॉल टेल, लॉन्ग टेल है, ठीक है। क्लोरोफिल ए का ये स्ट्रक्चर है। फॉर्मूला हमने कर लिया N four C fifty five H forty two. वहीं आपका जो आपका आता है next C fifty five H seventy O six N two M G, ये आता है आपका क्लोरोफिल बी का फॉर्मूला। और याद रखना जो आपका क्लोरोफिल ए है इसमें होता है सी एच थ्री ग्रुप और जो आपका क्लोरोफिल बी है इसमें होता है C H O group. Clear हो गया। चलिए C forty N H fifty six O two, ये होता है ज़ैंथोफिल, येलो कलर होता है। ब्राउन एग्जी में, ब्राउन ऑल्गी में जो प्रेजेंट होता है फ्यूकोक्सैंथिन जो एक जाइलोफाइट्स है वो ब्लू एल्गी में होता है। ल्यूटिन वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड ज़ैंथोफिल है। क्लियर हो गया। अब C forty H fifty six ये कैरोटीन है जिसकी वजह से red colour of a carrot होता है। तो यहाँ से इस टॉपिक में आपके छः सात क्वेश्चन हो गए। कैसे? क्लोरोफिल ए का क्वेश्चन, क्लोरोफिल बी का क्वेश्चन, किस चीज़ से डिफरेंट है, एंड सॉल्युबल होता है ये मिथाइल अल्कोहल में, एल्डिहाइड ग्रुप लगा होता है, और इसमें क्या है, सॉल्व पेट्रोलियम में है, सी एच थ्री ग्रुप लगा होता है, phytol tail and pyrrole head, red colour of a कैरोटी कैरेट कैरोटीन। फिर C forty H fifty six O two xanthophyll जो कि इसका प्रोडक्ट है फ्यूकोक्सैंथिन जो कि ब्राउन एल्गी में होता है। तो दस बारह क्वेश्चन आपके यहीं पे इस टॉपिक में कंप्लीट हो गए। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the require a cycling photo system, photo system A या फोटो सिस्टम ए बी में, टू में या दोनों में ही। चलिए देखते हैं। ये आता है आपका साइक्लिक फोटो सिस्टम और एक आता है नॉन साइक्लिक। ठीक है, नॉन साइक्लिक जो फोटो सिस्टम आता है उसमें आपकी क्या हो रही है, क्या होती है, इसमें एटी की भी सिंथेसिस भी होती है एंड आपकी एन ए डी पी की सिंथेसिस भी होती है। ठीक है, इसमें P S one and P S two दोनों सिस्टम होते हैं नॉन साइक्लिक में। दो पॉइंट याद रखना, जो नॉन साइकिल है वो ATP and NADPH2 दोनों बनाता है। और क्या होता है इसमें, ये फोटो सिस्टम है, फोटो सिस्टम है PH one and non cyclic में दोनों होते हैं। साइक्लिक में आपका क्या होता है, एटीपी ही प्रेजेंट होता है और ये साइक्लिक है। ये क्लियर हो गया। और आपको पता है ना स्मॉलेस्ट जो यूनिट होता है लाइट कैप्चर करने के लिए वो क्वांटोसोम होता है। तो हमसे क्या क्वेश्चन पूछा था, which of the require a cyclic photophosphorylation, किसमें होती है साइक्लिक? आपकी फोटो सिस्टम वन होता है साइक्लिक उसमें। और नॉन साइक्लिक में आपका फोटो सिस्टम वन भी होता है एंड आपका टू भी होता है। तो ये क्वेश्चन आपका गलत नहीं होना चाहिए, तो यही इस टॉपिक से यही क्वेश्चन मैक्सिमम पूछे जाते हैं। Next question is carbon dioxide acceptor of a C three plant. तो इसके लिए हम C three and C four plant में डिफरेंस ही देख लेते हैं। देखो ये आता है सी थ्री प्लांट, ये आता है सी फोर प्लांट। जो सी थ्री प्लांट है ये कार्बन डाइऑक्साइड फिक्सेशन किसमें होती है, मीजोफिल। ये भी पूछा जाता है सी थ्री प्लांट में कहाँ पे आपकी कार्बन डाइऑक्साइड फिक्सेशन होती है, मीजोफिल में। सी फोर में बंडल सीट में, एंड सी थ्री में आपका एक्सेप्टर क्या आता है, R U B P, ribo, ribulose one five diphosphate. And आपका मीजोफिल में क्या आता है, मीजोफिल में आता है एक्सेप्टर आपका P E P, phosphoenol pyruvate. ये याद रखना, फॉस्फोइनोल पायरुवेट। और फर्स्ट प्रोडक्ट जो आपका सी थ्री में बनता है P G A, phosphoglyceric acid, और इसमें फोर कार्बन ऑक्सैलो एसिटिक एसिड। आपका सी थ्री में आपकी क्रांस एनाटॉमी होती है, सी फोर में नॉट प्रेजेंट, और सी फोर में आपकी क्रांस एनाटॉमी प्रेजेंट होती है। ठीक है, तो ये चीज़, ये क्वेश्चन आपसे ऑप्टिमम टेम्परेचर भी आप देख सकते हो, जो मेनली टेम्परेचर चाहिए होता है ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी फाइव तक, ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव तक, और इसमें सी फोर में हाई टेम्परेचर पे होते हैं। तो ये क्वेश्चन आपका कुछ पूछा जाता है। एंड कितना एटीन एटीपी सिंथेसिस होती है ग्लूकोज की, एंड इसमें क्या होता है, कंज्यूम होती है thirty ATP produce one glucose. Efficient low carbon dioxide, high in carbon dioxide. Example देख लेते, देख सकते हो आप सी थ्री के पैडी, वीट, पोटैटो, एंड इसमें आ गया high temperature sugar cane, maize, sorghum, amaranth. तो ये इससे भी क्वेश्चन आता है, इससे भी क्वेश्चन आता है, इससे भी क्वेश्चन बन सकता है, बनता है आपका, इससे भी, इससे भी। और आपका फिक्सेशन फिर से याद कीजिए, सी थ्री में आपका एक्सेप्टर है आर यू बी पी और सी फोर में है P E P, product O A A, और सी थ्री में पी जी ए। तो हमसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, carbon dioxide acceptor in C three. तो पी, पी ई पी किसका था, सी फोर प्लांट का एक्सेप्टर था। पी जी ए क्या था, प्रोडक्ट है सी थ्री प्लांट का, और इसमें क्या होता है, कैल्विन साइकिल।
आपका सी थ्री में are you B P acceptor है, याद रखना, ribulose one five phosphate. Oxalo acetic क्या है? आपका प्रोडक्ट है, ठीक है, सी फोर प्लांट का, एंड क्रांज एनाटॉमी इसमें प्रेजेंट होती है। और सी फोर का एक्सेप्टर, एक्सेप्टर कौन है सी फोर का? देखो पी ई पी है या पी ई जी पी है, तो सी फोर का आ गया पी ई पी, ठीक है, फॉस्फोइनोल पायरुविक एसिड, और क्रांज एनाटॉमी इसमें शो होती है। तो ये क्वेश्चन इससे इसी वे से क्वेश्चन आता है, सारा टॉपिक मैंने आपको एक क्वेश्चन में यहाँ पे समझा दिया। Next question is which one is a CAM plant, कौन सा कैम प्लांट है? देखो कैम की फुल फॉर्म होती है crassulacean acid metabolism. Carbon dioxide fix करता है नाइट में, स्टोमेटा ओपन होते हैं नाइट में एंड डे में क्लोज होते हैं, तो इसे हम बोला जाता है इसको जीरोफाइटिक कंडीशन होती है इसमें। स्ट्रेसफुल कंडीशन में ये ग्रो करता है, तो कौन सा आ जाएगा आपका? ये आ जाएगा एग्जाम्पल पाइनएप्पल, ठीक है, crassulacean acid metabolism. Next question is P S one and P S two system given by, देखते हैं। देखो एर्नॉर ने यूज की थी कार्बन डाइऑक्साइड फिक्सेशन, आइसोटोप्स लिया था क्लोरोप्लास्ट में। वॉन मेयर ने लिया था इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंस दी थी फोटोसिंथेसिस को। ब्लैकमैन ने अभी किया हमने इसी क्लास में law of limiting. Robert Emerson ने दिया था आपका P S one and P S two system, यानी आपका option A is the correct. Next question is maximum carbon dioxide fixation in the, इसमें होती है phytoplankton, option B is the correct. C four plant carbon dioxide is occurring, ठीक है, जो प्रोसेस होता है हमने किया था अभी मेसोफिल में सी थ्री में, मेसोफोर आपका सी फोर में आपका बंडल सीड सेल, यानी आपका option D is the correct. Next question is Hatch and Slack cycle. Hatch and Slack cycle ये होता है आपका सी फोर प्लांट में, ठीक है, C four di carboxylic acid pathway भी बोलते हैं। तो ये होता है आपका किस में होगा, इसमें all of the sugar cane में भी, सोरगम में भी एंड यूफोरिया में भी, ठीक है। इसमें पीईपी ऑक्सैलिक एसिड में कन्वर्ट हो गया एंड ऑक्सैलो मैलिक एसिड में, मैलिक एसिड के बाद पायरुवेट, पायरुवेट के बाद फिर ये पूरा प्रोसेस होता है। और इसमें होती है क्रांज एनाटॉमी, डाइकॉटिलिडन होते हैं, ग्रास होते हैं, तो ये इसके एग्जाम्पल आ गया। Next question is fixation of one carbon dioxide molecule through a carbon. जो फिक्सेशन हो रही है कार्बन डाइऑक्साइड तो कितने एटीपी कितने एनएडीपी अराइज होते हैं, तो वो होते हैं आपके थ्री एटीपी एंड आपके two N A D P H two. कब हो रहे हैं? कैल्विन साइकिल में। और जब आपका synthesis of a glucose molecule तो वो आएगा एटीपी कितने करते हैं एटीन, एनएडीपी ट्वेल्व, तो ये चीज़ याद रखना।
Chlorophyll in chloroplast is located in, कहाँ लोकेट होता है? आपका ग्रेना में। और स्ट्रोमा क्या आता है? स्ट्रोमा आता है आपका site of a dark reaction. अब एक क्वेश्चन इससे भी बनता है कि ग्रीन प्लांट कौन सा कलर अब्सॉर्ब नहीं करते? तो ग्रीन प्लांट ऑब्जर्व नहीं करते ग्रीन कलर, इसलिए वो दिखते हैं हमें ग्रीन कलर के। ये क्वेश्चन आता है। Next question is most effective wavelength of a light photosynthesis, वो आती है आपकी रेड। फोर जो विजिबल लाइट होती है उसकी रेंज रहती है फोर हंड्रेड टू सेवन हंड्रेड। हाँ, एक और क्वेश्चन मैं आपको अभी बता देती हूँ। अगर पूछा जाए ग्रीन पिगमेंट तो क्लोरोफिल आएगा, अगर पूछा जाए ग्रीन ऑर्गेनेल तो प्लास्टिड आएगा। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना। इसके साथ हो गए आपके 300 क्वेश्चन एंड आपके चैप्टर 13 तक कंप्लीट क्वेश्चन जितने पूछे जाते हैं मैक्सिमम वो हमने यहाँ पे इन कर दिए। नेक्स्ट क्लास में हम 14 से 14 क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे और वहीं पे हम उसके बारे में और डिस्कशन करेंगे। I hope ये वीडियो आपके लिए बहुत बेनिफिट होगी। अगर आपको ज़्यादा मतलब और चाहिए कुछ तो कमेंट करके बताइएगा, और जो भी आपको अच्छा लगे इसमें बुरा लगे वो कमेंट करके बताइएगा, ताकि हम इसको और बेटर इस सीरीज़ को कंप्लीट करके बना सकें। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक भी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा, गलतियाँ भी बताइएगा, अच्छा भी बताइएगा, एंड क्योंकि आपके कमेंट्स हमें मोटिवेट करते हैं बेटर काम करने के लिए।
चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ साथ बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपकी कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thanks for watching.